तो ipl 2025 के मेगा ऑक्शन से पहले सभी टीमों को टोटल छह खिलाड़ियों को रिटेन करने का ऑप्शन दिया जाएगा। हालाँकि अगर कोई टीम सिर्फ तीन खिलाड़ी को ही रिटेन करती है फॉर एग्जांपल, तो उनको ऑक्शन में तीन RTM Card दिए जाएंगे। इसी तरह से अगर कोई टीम चार खिलाड़ी को रिटेन करती है तो उनको ऑक्शन में दो कार्ड दिए जाएंगे। और साथ ही आपको यह भी पता होगा कि जो रिटेन खिलाड़ी होंगे उनकी प्राइस क्या होगी। पहले नंबर वाले खिलाड़ी की 18 करोड़, फिर 14 करोड़, फिर 11 करोड़, फिर चौथे को एक बार फिर से 18 करोड़ देने होंगे और पांचवे की प्राइस भी 14 करोड़ होगी। अनकैप खिलाड़ी अगर कोई रिटेन होता है तो उनको 4 करोड़ दिए जाएंगे और RTM Card दिया जाएगा, जिनका यूज सभी टीमें ऑक्शन में कर सकती हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ये क्यों बता रहा हूं, ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये बातें आपको बहुत जरूरी है जानना, क्योंकि अब हम लोग बात करने वाले हैं सभी दसों टीमों के रिटेन खिलाड़ियों के बारे में। सभी दसों टीमों के पॉसिबल 60 रिटेन खिलाड़ियों के बारे में बात करेंगे, जिसमें हमने रिटेंशन और RTM Card दो। और शुरू करेंगे बिना टाइम वेस्ट किए गुजरात टाइटंस की टीम से। तो गुजरात टाइटंस की टीम ऑक्शन से पहले चार को रिटेन करेगी, जो होंगे कप्तान शुभमन गिल, फिर मोहम्मद शमी, तीसरे साई सुदर्शन और चौथे राशिद करामाती खान। उसी तरह RTM Card में होंगे डेविड मिलर और फिर मोहित शर्मा या फिर नूर अहमद। इन दोनों में से कोई एक खिलाड़ी रिटेन हो सकता है। तो ये छह खिलाड़ी हैं जिनको जीटी की टीम रिटेन करेगी। राशिद खान को इनको 18 करोड़ देने होंगे, क्योंकि उससे कम में राशिद खान रिटेन नहीं होंगे। और शुभमन गिल भी 18 करोड़ ले जाएंगे, तो इसी वजह से चार को ऑक्शन से पहले रिटेन करेंगे, दो को ये RTM Card के जरिए लेंगे, जिसमें मोहित शर्मा और फिर नूर अहमद में से कोई एक रिटेन हो सकता है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग राजस्थान रॉयल्स के टीम के तरफ, और राजस्थान रॉयल्स की टीम ऑक्शन से पहले तीन को रिटेन करेगी, जो होंगे संजू सैमसन इनके कप्तान, फिर यशस्वी जायसवाल और रियान पराग। RTM Card में जॉस बटलर इनके टारगेट पे होंगे, यूजी चहल होंगे और हमारे ट्रेंट बोल्ट होंगे, जो कि गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाते हैं। तो टोटल ये छह खिलाड़ी राजस्थान रॉयल्स के RTM Card प्लस रिटेंशन खिलाड़ी होंगे, जिनको ये IPL 2025 के लिए रिटेन करेंगे। तो राजस्थान की बात हुई, बढ़ते हैं हम लोग हमारी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु टीम की तरफ, और हमारी आरसीबी की टीम राजस्थान के साथ ही जाएगी। तीन होंगे ऑक्शन से पहले रिटेन, जो विराट कोहली होंगे, कैमरन ग्रीन होंगे 14 करोड़ में, फिर मोहम्मद सिराज होंगे। आप लोगों को प्राइस भी दिख रहा होगा तो आप लोग देख सकते हैं। फिर RTM Card में आ जाइए, Will Jacks हो गए, उसके अलावा रजत पाटीदार हो गए और फिर यश दयाल। तो टोटल ये छह खिलाड़ी हैं जिनको रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम रिटेन करेगी। तीन ऑक्शन से पहले तीन RTM Card, चार खिलाड़ी इसलिए हमने नहीं रखा क्योंकि चौथे खिलाड़ी की प्राइस 18 करोड़ है और गिनी चुनी ही ऐसी टीमें हैं जो कि किसी चौथे खिलाड़ी को रिटेन करेंगी और 18 करोड़ देंगी। हालांकि एक दो टीमें हैं जिसके ऊपर अभी हम लोग बात करेंगे।
अब बढ़ते हैं हम लोग सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की तरफ और एसआरएच की टीम आती है पैट कमिंस के साथ, जो कि इनके पहले रिटेंशन होंगे। दूसरे पे होंगे ट्रेविस हेड, तीसरे अभिषेक शर्मा हो सकते हैं और चौथा होगा अनकैप्ड खिलाड़ी नीतीश कुमार रेड्डी। RTM Card में हेनरिच क्लासिन आ जाते हैं और भुवनेश्वर कुमार को भी हमने रखा है। तो टोटल इन छह खिलाड़ियों को सनराइजर्स हैदराबाद की टीम रिटेन करेगी IPL 2025 के लिए। ट्रेविस हेड और हेनरिच क्लासिन और पैट कमिंस शायद तीनों ही ओवरसीज खिलाड़ी को ये अपनी टीम में लेने में कामयाब हो जाए, जो कि एसआरएच की टीम और उनके फैंस के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। लेकिन मुंबई इंडियंस के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं तो मुंबई के पास तो बहुत सारे सुपरस्टार हैं। सबसे पहले जसप्रीत बुमराह 18 करोड़ में रिटेन हो सकते हैं, फिर सूर्य कुमार यादव, तीसरे पे हमने हार्दिक पांड्या को रखा है, चौथे पे रोहित शर्मा और अनकैप्ड खिलाड़ी इनके पांचवें होंगे जो कि रिटेन होंगे निहाल वधेरा। फिर RTM Card का यूज ये तिलक वर्मा के ऊपर कर सकते हैं। रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह, इन दोनों को हमने 18-18 करोड़ दिया है। एमआई की टीम हो सकता है थोड़ा बदलाव कर दे, क्योंकि इनके सभी खिलाड़ी 18 करोड़ 14 करोड़ डिजर्व करते हैं, तो वो एमआई अपने हिसाब से देख लेगी। हमने नंबर वाइज थोड़ा रख दिया है। आई होप यू अंडरस्टैंड कि एमआई की टीम में चूज करना कितना मुश्किल है कि कौन टॉप रिटेंशन डिजर्व करता है, क्योंकि लगभग सभी खिलाड़ी टॉप रिटेंशन डिजर्व करते हैं। तो मुंबई की बात हो ही रही तो चलते हैं इनके टफ कंपटीटर की तरफ, चेन्नई सुपर किंग के टीम के तरफ। और सीएसके के टॉप रिटेंशन होंगे इनके कप्तान ऋतुराज गायकवाड़, दूसरे पे रविंद्र जडेजा आ गए, तीसरे पे मथिसा पाथिराना और चौथे अनकैप्ड खिलाड़ी हमारे M S Dhoni the great. RTM card का यूज होगा शिवम दुबे के ऊपर और डेवॉन कॉनवे या रचिन रविंद्रा में से किसी एक खिलाड़ी के ऊपर ये यूज करेंगे। तो टोटल ये छह खिलाड़ी हैं जिनको चेन्नई सुपर किंग की टीम IPL 2025 के लिए रिटेन करने वाली है। डेवोन कॉनवे और रचिन रविंद्रा, इन दोनों में बहुत कंफ्यूज हूं मैं, इन दोनों में से कोई एक खिलाड़ी ही रिटेन होगा। अब देखते हैं सीएसके किसको चूज करती है। और हाँ, हमारे एमएस धोनी वापस आ रहे हैं, जो कि हमने आपको महीनों पहले ही कंफर्म करके बताया था। तो बढ़ते हैं हम लोग अपनी पंजाब किंग्स के टीम के तरफ और इनके पॉसिबल रिटेन हो सकते हैं सैम करन, जो कि थोड़ा डाउट है, फिर भी हमने इनको पहले पे रखा है। फिर अर्शदीप सिंह आ जाते हैं, तीसरे होंगे राहुल चहर, चौथे अनकैप्ड खिलाड़ी शशांक सिंह, RTM Card का यूज होगा हर्षल पटेल और कगिसो रबाडा, इन दो खिलाड़ियों के ऊपर। और टोटल ये छह खिलाड़ी होंगे पंजाब किंग्स के रिटेन खिलाड़ी। अगर पंजाब की टीम छह को रिटेन करना चाहती है तो ये छह इनके बेस्ट खिलाड़ी हैं। हालांकि ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि पंजाब की टीम कौन सा मूव चलती है, क्योंकि हम हमेशा ही पंजाब की टीम हमें सरप्राइज करती है, खास तौर से मेगा ऑक्शन में।
लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम की थोड़ी चर्चा कर लेते हैं और एलएसजी के जो टॉप रिटेंशन हो सकते हैं, जो डिजर्व करते हैं, जो पॉसिबल है, उसमें आता है केएल राहुल का नाम। रिलीज हो ना हो, लेकिन इनका नाम तो आना चाहिए। फिर निकोलस पूरन आ गए, उसके अलावा मार्कस स्टोइनिस और चौथे अनकैप्ड खिलाड़ी मयंक यादव। RTM कार्ड में आ जाते हैं रवि बिश्नोई और आयुष बदोनी, दो इंडियन खिलाड़ी। और टोटल ये छह खिलाड़ी होंगे लखनऊ सुपर जायंट्स के टीम के टॉप रिटेंशन। केएल राहुल के ऊपर अभी कुछ कंफर्म नहीं है, इसी वजह से हमने इनको अपनी लिस्ट में इंक्लूड किया है। अगर एलएसजी की टीम उनको छोड़ना चाहती है तब तो शायद निकोलस पूरन 18 करोड़ ले जाए, लेकिन अगर वो रिटेन होना चाहते हैं तो टॉप रिटेंशन ही वो डिजर्व करते हैं। कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की चर्चा कर ले तो इस टीम के पास बहुत सारे सुपरस्टार हैं, जिसमें सबसे पहले होने चाहिए रिटेन इनके कप्तान श्रेयस अय्यर, फिर आंद्रे रसल, सुनील नारायण नंबर तीन पे आ जाते हैं और चौथे पे आ जाते हैं अनकैप्ड खिलाड़ी हर्षित राणा। वहीं RTM कार्ड का यूज ये कर सकते हैं फिलिप साल्ट और रिंकू सिंह जैसे खिलाड़ियों के ऊपर। इसमें एक नाम मिसिंग है मिचेल स्टार्क का, जिनको मैं चाह के भी अपनी लिस्ट में इंक्लूड नहीं कर पाया, क्योंकि यही छह खिलाड़ी केकेआर के तरफ से रिटेन होना सबसे ज्यादा डिजर्व करते हैं। हालांकि ऑक्शन में केकेआर की टीम मिचेल स्टार्क के पीछे हाथ धो के जरूर पड़ेगी, लेकिन ये छह इनके रिटेन खिलाड़ी हो सकते हैं IPL 2025 के सीजन के लिए। और अब चलते हैं last but not the least Delhi Capitals के टीम के तरफ, और दिल्ली के टॉप रिटेंशन होंगे। ये जो र्यूमर था वो सबके ऊपर लात मार के ऋषभ पंत ने फेंक दिया है और वो रिटेन होंगे दिल्ली के तरफ से। नंबर एक खिलाड़ी 18 करोड़ ले जाएंगे। सेकेंड नंबर पे आ जाते हैं कुलदीप यादव, थर्ड है अक्षर पटेल, अनकैप्ड खिलाड़ी को हमने रखा है रसिक सलाम को। फिर पांचवे पे यानी कि RTM कार्ड यूज होगा जेक फ्रेसर मैकगर्क के ऊपर और ट्रिस्टन स्टब्स के ऊपर। तो इन छह खिलाड़ियों को दिल्ली कैपिटल्स की टीम रिटेन कर सकती है, जिसमें एक अलग नाम हमने रखा है जो रसिक सलाम का है। इन्होंने IPL 2024 में मुझे बहुत ही ज्यादा इंप्रेस किया और डेथ ओवरों में बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की, जहां पे हमने देखा बाकी गेंदबाजों को कितनी मार पड़ी, चाहे मिचेल स्टार्क हो या एनरिच नोर्किया हो, इन सभी को इतना मार पड़ा, लेकिन इन्होंने डेथ में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया। तो इनको दिल्ली को जरूर रिटेन करना चाहिए। फिर उसके बाद ऋषभ पंत हो गए, उसके अलावा कुलदीप यादव हो गए, इन सभी खिलाड़ी को रिटेन होना ही है। जेक फ्रेसर मैकगर्क और फिर हमारे ट्रिस्टन स्टब, इन दो ओवरसीज खिलाड़ी को भी ये as a RTM card retain करेंगे। और इस तरह से ये लिस्ट हो जाती है कंप्लीट, यानी कि दसों टीमों के रिटेन खिलाड़ियों के ऊपर हमने बात की। अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा हो, या फिर अगर आपको लगता है कि आपके फेवरेट टीम को किसी और खिलाड़ी को रिटेन करना चाहिए, तो आप हमें करेक्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन देके। अभी कमेंट करके बताइए और अपनी फेवरेट टीम का नाम भी जरूर लिखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके Telegram पे आ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाइए, या फिर आप Telegram पे सर्च करके भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे हम बहुत सारी खबरें देखते हैं, ऑक्शन आने वाला है, वहां पे भी बहुत कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे, तो ज्वाइन कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लो यार हमारे यूट्यूब चैनल।